नमस्कार, capital TV का खास शो 24 करण विपक्ष बेदम देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। 2024 में विधानसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है। चुनाव आयोग ने आज जम्मू कश्मीर और हरियाणा में विधानसभा चुनाव का ऐलान कर दिया। जम्मू कश्मीर में 3 चरणों में चुनाव कराए जाएंगे, वहीं हरियाणा में एक चरण में ही पूरे प्रदेश में वोट डाले जाएंगे और एक साथ नतीजे 4 अक्टूबर को आएंगे। हालांकि महाराष्ट्र में चुनाव तारीखों का ऐलान नहीं किया गया, पर चुनाव से पहले उद्धव ने एमवीए को मुश्किल में डाल दिया है। उद्धव ठाकरे ने चुनाव से पहले मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार की घोषणा करने की बात कह दी है। उद्धव ठाकरे ने यह भी कहा कि शिवसेना यूबीटी विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस और शरद पवार की एनसीपी की तरफ से घोषित किसी भी उम्मीदवार का बिना शर्त समर्थन करेगी। पर सीएम की दावेदारी कैसे बन गई है एमवीए की मुसीबत, बताएंगे आपको। साथ ही दिल्ली की राजनीति की भी चर्चा करेंगे। पर चर्चा की शुरुआत आज होगी कोलकाता हत्या और रेप मामले से। कोलकाता के RG Kar मेडिकल कॉलेज में ट्रेनी डॉक्टर से हुई दरिंदगी अब Mamata Banerjee के लिए बड़ी मुसीबत बन गई है। सीबीआई जांच तेजी से जारी है। कलकत्ता हाईकोर्ट ने Mamata Banerjee को आज जमकर फटकार भी लगाई है। पूरे देश भर में विरोध प्रदर्शन भी बढ़ता जा रहा है। पर ममता सड़क पर उतरकर क्यों कर रही है प्रदर्शन, इन तमाम मुद्दों पर आज चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar और executive editor Rajiv ji. Sir, आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
कोलकाता हत्या और रेप मामले में पूरे देश भर में विरोध हो रहा है। सीबीआई भी एक्टिव है। कलकत्ता हाईकोर्ट ने Mamata Banerjee को जमकर डांटा भी है, लेकिन Mamata Banerjee सड़क पर उतरी है, विरोध प्रदर्शन कर रही हैं।
देखिए, बांग्लादेश में स्टूडेंट्स जब प्रदर्शन कर रहे थे तो यहाँ पे आतिशबाजी लोग कर रहे थे कि वाह, जनता जग गई, युवा जग गए। इन बेशर्मों को हिंदुस्तान में इतना बड़ा प्रदर्शन हर शहर में, हर राज्य में हो रहा है, मुंह में दही जम गई है, मुंह में दही जम गई सबकी। हर आदमी पॉलिटिकली करेक्ट होना चाहता है। सेकुलरिज्म का ये कौन सा परिभाषा है कि जहां बीजेपी की सरकार नहीं है वहां कोई इस तरह की जघन्य अपराध के बाद ये सारे लोग चुप हो जाते हैं। राहुल गांधी की हिम्मत नहीं पड़ रही है। डरो मत, हाँ? Mamata Banerjee का नाम लेने से डरो मत, ममता सरकार का नाम लेने से डरो मत। क्या हो रहा है वहां? बेशर्मी की सारी सीमाएं लांघ दी गई है। आपने पूछा कि भाई वो क्यों प्रदर्शन कर रही है, इसको मैं कहता हूं कि इंडी गठबंधन में केजरीवाल वायरस का अटैक, अभी देखिए, मुख्यमंत्री बना अपनी सरकार के खिलाफ धरना प्रदर्शन। ये अभी नई नई जो है सुर्खियों में आई है आतिशी मार लेना। भाई जल संसाधन मंत्री तुम हो, पानी तुम मुहैया नहीं करा रही हो, पब्लिक नाराज हुई है, खुद जाकर के बैठ गई धरना पे। भाई किसके खिलाफ? पुलिस तुम्हारी, हॉस्पिटल तुम्हारा, प्रशासन तुम्हारा, गृह मंत्री तुम्हारा, सब कुछ तुम्हारा, तो ये प्रदर्शन किसके खिलाफ कर रही हो?
उपद्रव करने वाले भी इनके।
हाँ, ये मेन बात है कि ये उपद्रवी जो है ये अब पकड़े गए, पुलिस वाले नहीं ढूंढ सके। कलकत्ता पुलिस जो है हाथ में चूड़ी पहन करके बैठी रही, वो नहीं ढूंढ सके। सोशल मीडिया पे उनकी तस्वीरों को ढूंढ ढूंढ के सबको निकाल लिया गया है। कोई इकबाल पकड़ा रहा है, कोई जावेद पकड़ा रहा है, बाकी तो सीबीआई जांच कर ही रही है। लेकिन और इसमें एक और बड़ी बेइज्जती हुई है, वो क्या, ममता बनर्जी ने जिस प्रिंसिपल को हटा करके एक बड़े हॉस्पिटल का इंस्टीट्यूट का प्रिंसिपल बना करके भेज दिया था, उसको सीबीआई ने धर दबोचा, आज पकड़ लिया कि कहां भाग रहे बच्चू, अब आओ जरा सवालों का जवाब दो। और बाकी जो इज्जत बची हुई थी थोड़ी बहुत, वो आज कायदे से उतार दी कलकत्ता हाईकोर्ट ने। जज साहब ने कहा कि ये बिल्कुल पुलिस की गलती, ऐसा कैसे हो सकता है कि सात हजार पांच हजार लोग जो है इकट्ठा हो जाएं और कलकत्ता पुलिस के इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट को इसकी भनक ही नहीं है। जब आपने आज वहां पे सेक्शन 144 आपने लगा रखा है तो फिर इतने लोग जमा कैसे हुए? It is complete failure. और यहां तक कह दिया कि क्या करें बताओ, हॉस्पिटल बंद कर दिया जाए क्योंकि आप सुरक्षा मुहैया नहीं करा सकते। तो ये देखिए, ममता बनर्जी बहुत बड़ी मुसीबत में फंस गई है। एक तो जघन्य अपराध हुआ और जिस हिसाब से उसे बचाने की कोशिश की गई कि बिना इन्वेस्टिगेशन किए पुलिस वाले ने कह दिया कि भाई आत्महत्या है, यहां एक ग्रूसम मर्डर आफ्टर रेप है, यह मामला है, और आपने उसको लिपापोती करने की कोशिश की, तो अभी तो इसकी शुरुआत हुई है। अभी आप देखते जाइए ममता बनर्जी को कितना महंगा पड़ने वाला है ये एपिसोड।
बिल्कुल, लेकिन सर ये पहली बार नहीं है, इससे पहले भी कई घटनाएं आती है, लेकिन इस बार जो विरोध देखने को मिल रहा है हर अलग-अलग शहरों में, अलग-अलग राज्यों में, अस्पताल के बाहर लोग सड़कों पे उतरे हैं, काम नहीं कर रहे हैं, ओपीडी बंद है, बहुत भारी विरोध प्रदर्शन हो रहा है। क्या इस बार ममता बनर्जी फंस गई हैं?
देखिए, ममता बनर्जी और ये कलकत्ता रेप कांड, जिस तरीके से डॉक्टर साहब ने समझाया कि क्या चल रहा है पश्चिम बंगाल के अंदर, लेकिन इसके साथ-साथ वहां पर TMC में क्या चल रहा है यह जानना भी जरूरी है, क्योंकि ममता बनर्जी की फौज जो सड़क पर उतरी, ममता बनर्जी के इर्द गिर्द कौन से लोग थे? सारी महिलाओं को लेकर ममता बनर्जी उतरी, कहां गए वो लोग? ये अब डर रही हैं कि एक भी वैसा मुस्लिम चेहरा जो पुरुष हो, ये जो शेखों की फौज बना के ममता बनर्जी ने रखा था, वो प्रोटेस्ट के लिए क्या सामान्य काम के लिए भी बाहर नहीं निकल रहे। सारे लोग सड़क पर उतर रहे हैं। महिलाएं इतनी आक्रोशित है कि जो ममता बनर्जी के अपने विधायक और सांसद जो मुस्लिम बाहुल इलाके से नहीं आते हैं, उनके अंदर इस बात का डर हो गया है कि इस बार तो चुनाव में जाएंगे और महिलाएं हमसे दूर भागेगी और लोग हमें चुनाव प्रचार से रोक देंगे, ऐसी स्थिति हो गई है। इसीलिए कुछ जो ममता बनर्जी के नेता हैं बाहर निकल रहे हैं और वो अपनी ही सरकार के खिलाफ कुछ बातें बोल रहे हैं, जिससे परेशानी TMC के अंदर है। शांतनु सेन को देखिए, उन्होंने ऐसी बात कौन सी कह दी जिससे ममता बनर्जी इतनी भड़क गई, उन्हें प्रवक्ता के पद से हटा दिया। ये एक नहीं है, कई लोग हैं जो कुछ बोल रहे हैं। ममता बनर्जी की हिम्मत नहीं हो रही है कि सबके खिलाफ कार्रवाई करे, लेकिन उन लोगों के अंदर ये बात तो घर कर गया है कि इस बार ममता बनर्जी के खिलाफ जो जन आक्रोश देखने को मिल रहा है वो हमारे खिलाफ भी है, क्योंकि अभी तक ममता बनर्जी ने एक बार भी इस पूरे मामले में यह नहीं कहा कि हो सकता है पुलिस की गलती हो, हो सकता है एडमिनिस्ट्रेशन का फेल्यूर हो। इनको कहना चाहिए, क्योंकि ये मुख्यमंत्री हैं, ये पुलिस के अधिकारी नहीं हैं। अगर इनको पुलिस के अधिकारियों के ऊपर, अपने प्रशासन के ऊपर कुछ बोलने की जरूरत हो, वो बोलना चाहिए। तो ये प्रदर्शन कर रही हैं, सीबीआई को अल्टीमेटम दे रही हैं कि रविवार तक सीबीआई पूरे मामले की जांच करके रिपोर्ट सामने लाए, नहीं तो क्या करेंगे, सीबीआई के दफ्तर पर इनके गुंडे जाकर तोड़फोड़ करेंगे। मतलब जिस तरीके से वहां परिस्थितियां बदली है, इसका मतलब है कि ममता बनर्जी की पार्टी में विस्फोटक स्थिति हो गई है। अब इनके सारे पैतरे इनके ही नेताओं ने फेल करना शुरू कर दिया है, धड़ाधड़ इस्तीफा होना शुरू हो जाएगा।
सर, एक चीज और समझना चाहेंगे कि संदेश खाली के मुद्दे को लेकर ममता बनर्जी का ये रूप नहीं देखने को मिला था, वो भी मामला बहुत बड़ा था, पीएम मोदी ने भी हमला किया था, लेकिन अब ममता बनर्जी इतनी बदली बदली क्यों लग रही है?
संदेश खली और वहां पर ये मुस्लिमों की फौज, अगर ममता बनर्जी को जब तक ये नहीं लगेगा कि पूरे पश्चिम बंगाल के हिंदुओं में एकता दिखाई पड़ रहा है और वो अब इनको कुर्सी से बाहर फेंकना चाहते हैं, तब तक वो मुसलमानों का साथ नहीं छोड़ेगी। अगर इसमें, जैसा डॉक्टर साहब ने बताया कि कैसे जो फोटो में दिखते हुए लोगों को पकड़ा गया, 44 लोगों को गिरफ्तार किया गया, उसमें जावेद अहमद शेख सब मिल रहे थे। ये Mamata Banerjee के लिए नई मुसीबत पैदा होने वाली है।
बिल्कुल सर, बात दिल्ली की करें तो आज तो दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal का जन्मदिन है। कृष्ण जन्माष्टमी की भी बात करती थी Sunita Kejriwal, लेकिन आज वो कह रहे हैं कि बहुत जल्द सुप्रीम कोर्ट आपको जमानत दे देगा और आप बहुत जल्द बाहर आ जाएंगे।
भाई इस बीच जब पति नहीं थे तो क्या एस्ट्रोलॉजी का कोर्स करना चालू कर दिया क्या इन लोगों ने? हैं, कभी ये जज बन जाते हैं, कभी कुछ करने लगते हैं कि Manish Sisodia भी कह रहा है कि बस अब निकल जाएंगे। अरे भाई निकल जाएंगे, अपनी कहानी बताओ, क्यों कर रहे हो ये पदयात्रा? है, पार्टी के ऊपर कब्जा करने का इरादा हो गया है, है ना? दिक्कत क्या है, ये लोग झूठे हैं, they are pathological liars. हर चीज में झूठ बोलना, झूठ नहीं बोलेंगे तो इनका खाना नहीं पचता है। अभी मामला सुप्रीम कोर्ट के अंदर है, अब मैं आपको बता दे रहा हूं, सुनवाई शुरू होगी, उससे पहले तेईस तारीख को सुनवाई है, बीस तारीख से फिर ये चालू कर देंगे कि तबीयत खराब हो रही है, वेट कम हो रहा है। ये बिल्कुल ही प्रेडिक्टेबल हो गए। अब आज जन्मदिन था, कल जो है वो पंद्रह अगस्त था, हमारे घर पे झंडा नहीं, भाई पति जेल में है, तुमको झंडा फहराने का सूझ रहा है, अजीब कहानी है। आपको तो शोक में होना चाहिए, लेकिन फिर भी झंडा फहराना है। वहां तो कैलाश गहलोत फहरा रहा था, अंदर इच्छा थी कि कहीं हमें भी मौका मिल जाए झंडा फहराने का, वो नहीं हो पाया। आज जन्मदिन है, तो जन्मदिन के ऊपर तो मुझे एक ही चीज याद आता है, मेरा जन्म कृष्णाष्टमी के दिन हुआ था, जिस दिन कृष्ण भगवान का जन्म हुआ था। मैंने अपने आप को ये भगवान श्री कृष्ण का अवतार समझ रहा है। मैंने बहुत सारे लोगों से पूछताछ की तो जिस साल इसकी इसका जन्म हुआ था उस साल इसकी आज सत्रह तारीख को जो है सोलह तारीख को वो जन्माष्टमी नहीं था, लेकिन झूठ बोलने में ये जो है ये माहिर व्यक्ति है। तो अब देखिए क्या हो रहा है Aam Aadmi Party में। Manish Sisodia जब से बाहर आया है वो विधायकों के साथ अलग मीटिंग कर रहा है। मीटिंग कहाँ कर रहा है, it is also very important. Meeting अपने घर के अंदर कर रहा है। फिर इसने पदयात्रा की घोषणा कर दी। पदयात्रा करने का मतलब क्या है? He wants to get rid of the authority of Kejriwal. उससे वो मुक्ति चाह रहा है। वो तो जान रहा है कि भाई हमको तो बेल किस बारे में मिला है, क्योंकि हमने सत्रह महीना जेल में बिताया है, कि वो कानून के तहत जो आर्टिकल 21 को इन्वोक किया गया है, राइट टू स्पीडी ट्रायल, और मिनिमम सेंटेंस से 50% हमने ऑलरेडी जेल में ये कर दिया, उस आधार पे बेल मिला है। कोई कानून के तहत उनको बेल नहीं मिला है।
केजरीवाल के खिलाफ भी अगर उसको सत्रह महीने जेल में रहना पड़ा तो अगले चुनाव तक तो वो बाहर नहीं आ पाएगा। This is his calculation कि वो आ नहीं पाएगा। जब आ नहीं पाएगा तो ऐसा तो हम करेंगे नहीं कि Manish Sisodia जो है वो केजरीवाल का खड़ाव लेकर के घूमेगा, वो अपने आप को फिर मुख्यमंत्री के लिए दावेदारी करेगा। तो वो कैसे होगा? वो ऐसे होगा कि जितना वो घूमेगा उतना पार्टी उसके ग्रिप में आएगी, लीडर्स उसके नजदीक आएंगे। तो एक तो ये मामला हुआ। राजनीति में कभी प्लान ए नहीं होता, प्लान बी सी सब होता है। और वो ये भी चाह रहा है कि इतना बवाल काट दो, इतना बवाल काट दो कि तिहाड़ में बैठे बैठे बोले कि भाई इसको तुरंत मंत्री बनाओ, किसी तरीके से, किसी तरीके से डिप्टी सीएम बनाओ, नहीं तो ये पूरा का पूरा दिल्ली के ऊपर जो है हमको साइड करके खुद कब्जा कर लेगा, जैसा कि मैंने अन्ना आंदोलन के बाद पार्टी के ऊपर पूरा कब्जा किया।
सर, आज जम्मू कश्मीर और हरियाणा के चुनाव की तारीखों का ऐलान हो गया। हालांकि महाराष्ट्र की तारीखें सामने नहीं आई है, लेकिन चुनाव से पहले महाराष्ट्र में सीएम की दावेदारी को लेकर क्या चल रहा है?
देखिए, उद्धव ठाकरे के ये सबसे बेहतरीन चाल कहा जा सकता है। अभी तक वो राजनीतिक रूप से अपरिपक्व माने जा रहे थे। उद्धव ठाकरे ये सीएम की दावेदारी के लिए दिल्ली चल रहे थे, महाराष्ट्र में मीटिंग कर रहे थे, लेकिन इस बार उन्होंने ऐसी चाल चली है कि शरद पवार भी परेशान, कांग्रेस भी परेशान कि भाई सीएम का दावेदार तो होना चाहिए, एक नाम तो होना चाहिए। उद्धव ठाकरे ने यही कहा, या तो कांग्रेस के किसी नेता को सीएम का उम्मीदवार बना दो, या शरद पवार अपने पार्टी के नेता को उम्मीदवार बना दे, या फिर इन दोनों की सहमति नहीं बनती है तो हमें बनाओ। अब इन दोनों के साथ परेशानियां ये पैदा हो गई कि अगर कांग्रेस अपने किसी नेता को सीएम का दावेदार बताता है तो फिर कांग्रेस खंड खंड में बट जाएगी, क्योंकि वहां नाना पटोले अपने गुट में के साथ चल रहे हैं, वो उधर पृथ्वीराज चौहान अपने गुट के साथ चल रहे हैं, वो मुख्यमंत्री रह चुके हैं पहले। तो ऐसे में जो चार पांच गुट है, इन गुटों के बीच से ऐसा लग रहा है कि कांग्रेस को उन्होंने फंसा दिया। और जहां तक शरद पवार की बात है, वो आजकल नई राजनीति कर रहे हैं। उनको लगने लगा है कि सुप्रिया सुले को आगे बढ़ाना है, तो इस बार अगर महाराष्ट्र में इन किन प्रकारेण सरकार बनने की संभावना हुई तो अब अजीत पवार की तरह इनको डिप्टी सीएम बनाया जाएगा। तो इसीलिए इन दोनों को उन्होंने फंसा दिया और इन दोनों पार्टियों में कोई ऐसा चेहरा नहीं है जो उद्धव ठाकरे से बड़ा हो। अगर इस पर भी सहमति नहीं बनेगी तो उद्धव ठाकरे लास्ट में वही करेंगे जो भारतीय जनता पार्टी के साथ किया। भारतीय जनता पार्टी के साथ उनके टकराव जो है मुख्यमंत्री बनने को लेकर हुआ, अब यहां पर टकराव होगा तो फिर उनकी वापसी के सारे विकल्प खत्म नहीं हुए हैं, अभी भी वो कहीं भी वापसी कर सकते हैं और नहीं तो अकेले चुनाव लड़ सकते हैं।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर आप दोनों का।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो कोलकाता में डॉक्टर से रेप और मर्डर केस पर ममता बनर्जी चौतरफा घिर गई हैं। एक तरफ जहां विरोधी प्रशासन की लापरवाही को मुद्दा बनाकर उनसे इस्तीफा मांग रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ उनकी ही पार्टी के नेता और सहयोगी भी ममता सरकार पर अब हमलावर होते जा रहे हैं। जांच आगे बढ़ रही है और जांच ममता सरकार के लिए मुसीबत बनते जा रही है। तो वहीं चुनाव से पहले महाराष्ट्र में विपक्ष बेदम है, तो केजरीवाल जेल में बेदम है और बाहर सिसोदिया अपना दम तो दिखा रहे हैं पर बेहद ही बेदम नजर आ रहे हैं। तो इस पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।